दोस्तो सल्मान खान के फैंस के लिए आजकल काफी सारी अच्छी खबरे सामने निकल कर आ रही है सल्मान खान फिलाल करन जोहर के बैनर धर्मा तले अपनी अगली फिल्म दबुल की शूटिंग कर रहे हैं जो की एक आर्मी मिसन पर बेश ट्रू इवेंट वाली फिल्म होने वाली है जिसके बाद सल्मान खान दबंग फोर की सूटिंग स्टार्ट करने वाले हैं वहीं अब उनकी अगली फिल्म को लेकर भी बड़ा अपडेट आ चुका है कुछ समय पहले मैंने आपको बताया था कि बजरंगी भाईजान के डिरेक्टर कबीर खान पर्डूसर साजिद नाडिया वाला के साथ अपनी नेक्स्ट फिल्म जिसका वर्किंग टैटल बबबर सेर बताया जा रहा है वो सल्मान खान के साथ डिसकस कर रहे हैं और इसे बनाने की प्लैनिंग भी कर रहे हैं जिसके लिए वो सल्मान खान के साथ कई सारी मीटिंग्स कर रहे हैं क्योंकि सल्मान खान लगातार फ्लॉफ्स फिल्मों की मार जेल रहे हैं और वो अब काफी सोस समझ कर ही अपनी upcoming movies को साइन करना चाते हैं वहीं इसी बीच शाजिद नाडिया वाला सल्मान खान के साथ किक्टू भी बनाना चाते हैं लेकिन इसी बीच उन्होंने सल्मान खान को एक और नई फिल्म का ओफर दे दिया है और ये फिल्म है गजनी और हॉलिडे जैसी सूपर हिट फिल्में बना चुके डिरेक्टर A.R. मुर्गादॉस की upcoming फिल्म का ओफर बताये जा रहा है कि सल्मान खान को इस फिल्म की स्क्रिप्ट काफी जादा पसंद आई है और अब सल्मान खान इस फिल्म को बबर शेर और किक्टू से पहले बनाना चाते हैं यानि सल्मान खान बैक टू बैक कई सारे बड़े डिरेक्टर के साथ अपनी फिल्में साइन कर रहे हैं खबरे हैं कि मुर्गदोस की ये फिल्म एक एक्शन थिलर एंटरेटेनर मुवी होने वाली है जिसके लिए वो जाने भी जाते हैं लेकिन ये एक मेगा बजट मुवी होगी जिसका बजट 400 करोड बताय जा रहा है और इस फिल्म में कई सारे हॉलिवूड डेवल के स्टंट्स भी पैंस को देखने को मिलने वाले हैं जिसके लिए कई सारे एक्शन डिरेक्टर्स को इस फिल्म के लिए अप्रोच भी किया जाएगा हाला कि अभी तक इस फिल्म का कोई भी ऑफिशल अनॉंस्मेंट नहीं किया गया है प्रोड़क्शन हाउस की तरफ से वही सल्मान खान की एक और फिल्म जिसका नाम प्रेम की साधी बताया गया था वो अब डबा बंद कर दिया गया है जिसे उनके फेवरेट डिरेक्टर सूरत बरजातिया डिरेक्ट करने वाले थे इस फिल्म की जगा अब वो सल्मान खान के साथ एक और बड़ी फिल्म बनाने की प्लैनिंग कर रहे हैं जिसकी अनॉंस्मेंट कुछ सालों के बाद कर दी जाएगी तो देखते हैं सल्मान खान की अपकमिंग फिल्म उनके फैन्स पर क्या जादू बिखेरने वाली है और ऐसी खबरे सुनते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में